लगने उसे बड़ी खबर सामने आ रहे हैं अखिलेश यादों लोग समा सीटों को लेकर कर रहे हैं मन्थन सपा कारेयले में नेताओं कारेकरताओं के साथ बैठक जारी 19 सीटों पर अभी भी घोशित करने हैं समाजवादी पार्टी को प्रत्याशी दावेदारों को लेकर अखिलेश यादों कर रहे हैं समीग्षा 19 सीटों के लेकर समाजवादी पार्टी में मन्थन जारी 19 सीटों पर अभी भी गोशित करने हैं प्रत्याशी दावेदारों को लेकर अखिलेश यादव कर रहे हैं समीक्षा और इसी खबर पर यूपी से स्टेट हैट प्रियम पाठक हमारे साथ लाइफ जूर चुके हैं जी प्रियम सपा सुप्रीम अखिलेश यादव जिस तरह से कारे करता हूं और नेताओं के साथ बैठक करते हुए नजर आ रहे हैं उन्हीं सीटों पर प्रत्याशियों को लेकर क्या कुछ ताज़ा अब्रीट है बिल्कुल चुही देखिए लगातार इन दिनों राजनेतिक दलों के बीश में बैठकों का दौर जो है वो जारी है रगबग सभी पार्टियों ने अपने अधिकतर सीटों पर प्रत्यासी हैं उनकी नामों की घोशना कर दी है और जो बच्ची हुई सीटे हैं जिन पर प्रदेश के सभी पतादिकारी है और इसके लवा खुद राष्ट्री अध्या चक्लिश यातों जो हैं वो इस बैठक में मवजूद हैं और इसके अंदर माना जा रहा है कि जो बची वी 19 सीटे हैं जिन पर अभी तक समाज़ों के नाम की घोशना नहीं की है उनको लेकर इ उसमें filter किया जा रहा है और देखा जा रहा है हर एक शीट को लेकर इसके लावा जारे की चाइश को के अपनार बिजया बीजिवं को लेकर कि उसको कि खुछ है उस पे भी इस बैठक के अंदर जो है वो मन्थन किया जा रहा है और इसके लावा हर एक सीट को लेकर क्या वहां पर समिक्रण बनता हुआ दिखाई दे रहे पिछले जो चुनाओं के नतीजे रहें उस सीट के वो क्या रहे है वोट परसेंटेश की बात की जाए कास्ट वा वी है कि जो मिदवार हैं वो कौन होंगे क्या समिक्रण पार्टी अपनाती है पार्टी की लिहास से कौन से समिक्रण जो है वो इन सीटों के लिहास से बाराइट रहे हैं उनसे सबक लेते हुए इस बार उस सभी चीजों को जो है बहतर किया जाए जो कहीं न कहीं पिछली बार हार की वज़ा बनी थी और उसी लिहाज से जो है वो देखा जा रहा है कि कौन सा प्रत्यासी है जो सबसे जादा जिताओ पार्टी के लिए साबित होकार चुकि जो मखाबला है वो साप तवर पर NDA से होना है तो ऐसे में पार्टी जााती है कि इस तरपर उसको जाका तयारी करनी है और किस तरीके से उसको वहाँ पर प्रियास करना होगा जिसके बाद जीत है उसको सुनश प्रेम.